Do you guys remember, जब हमारे दादादी कहा करते थे कि फिल्में तो हमारे जमाने बना करती थी? Trust me, they were right. उस जमाने की फिल्में, गाने, आज तक एवर ग्रीन हैं. तो मैं आप लोगों के लिए पाच ब्लाक और वाइड फिल्म्स लेकर काया हूं with a great social message and films you should watch over this weekend. तो मेरे लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है एक ऐसी फिल्म का जो रिलीज हुई थी 1953 में. और इस फिल्म की कहान ये एक किसान के रहती है जो अपने गाउं से निकल के कॉलकता जैसे बड़े शहर में आता है ताकि वो रिक्षा चला सके और कुछ पैसे कमा सके. ताकि वो अपने घर वालों को भी समाल सके. जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ बिमल रॉय डिरेक्टेट फिल्म दो भीगा जमीन स्टारिंग बलराज सानी, निरुपा रॉय और रतन कुमार. मेरे लिस्ट में दूसरी फिल्म आती है राज कपूर की मोस्ट पॉपलर फिल्म स्री 420 स्टारिंग राज कपूर और नर्गिजदत. फिल्म की कहानी एक ऐसे आदमी की रहती है जो अपने गाउं से निकल के एक बड़े शहर में आता है ताकि वो अपने सपने पूरे कर सके. बट धीरे धीरे उसे काफी प्रॉब्लम्स और चैलेंज़ेस फेस करने पड़ते हैं emotionally और physically. मिरे लिस्ट में अगला नाम आता है एक ऐसी फिल्म का जो रिलीज हुई थी 1956 में और इस फिल्म को ओडियन्स से काफी जादा प्यार भी मिला था. तो मैं बात करना हूँ राज कपूर स्टारर फिल्म जाकते रहो. तो इस फिल्म की कहानी एक बेगर इंसान के रहती है जिसे सिर्फ पानी पीने के वज़े से जेल जाना पड़ता है. Imagine करिया आज के जमाने में कोई पानी पी रहा और उसे जेल जाना पड़े है. तो जी है हम बात कर रहे है गुरुदत की मोस्ट अडरेटेड फिल्म कागस के फूल की और इस फिल्म के आज तक लोग काफी जादा दिवाने है. So, अगर आपको हमारा रेक्मेंडेशन पसंद आया, तो प्लीज शेर इत विद यूर फ्रेंज और होपसे यह गाई लाइक दा वीडियो है मुदू, प्लीज लाइक शेर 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 चैनल, और फॉलो अस वर मोर सच कॉंटेंट.